यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ जिनों मामले दर्ज हैं और इसके अलावा भी आपको बता दें कि काई बार राज्यस्थान जेल से ये जो गजेंद्र उफ अरोपी है ये भाग चुका है पिछले चार साल से लापता था गजेंद्र और जाहिर सी बात है कि बड़ी काम्याबी जरूर जो है पुलिस के लिए ह इस अरोपी को धर दबोचा है गुल्शन ग्रोवर गुरुगाम से खबरे अभी तक समवधाता फोन लाइन पर मुझूद है ज्यादा जानकारी के लिए अगुल्शन बड़ी काम्याबी कहेंगे पुलिस के लिए क्योंकि शातिर आरोपी है देखे बिलकुल गुरुगाम पुलिस ने एक आरोपी को गरपतार किया है जो कि लगतार गुरुगाम पुलिस के साथ-पाथ अन्या राज्यों की पुलिस को भी चक्षमा दे रहा था और ये आरोपी जो है स्कूल टाइम से ही लगतार चोड़ी की वार्दातों को अंजाम जिसा आया है अब जाकत जायो है गुरुगाम पुलिस में से गरपतार किया है राजिस्तान जेल में भी ये बनता जो कि तीन बार राजिस्तान जेल से फरार हो गया है और अब पिछले चार साल से ये धर से भी जो है लापता था और अलग-अलग ठीकानों पर जो है ये रह कि बिल्कुल अलग अलग राज्यों में जो है इस अरुपी के नाम कई मामले दर्ज है और यह हर तरह की वारदात को अंजाम जेसाथ अच्छा है चोरी की हो शीना जप्टी की हो मार्पिकाई हो इस तरह की कई वारदातों में वांचिता तो ऐसे में अब जो है चोरी की लगबग दर्जनों वारदाते जो है आज प्रदापुलिस के द्वारा सुल गी है अंतिन सवाल आप से यह जो आरुपी पकड़ा गया है चार साल से बताया जारा कि फरार था अब ये पुलिस की गिरफ्त में आया है तो क्या इसने कोई गिरोभी बनाया या अकेल गुड जो है त्यार करता है उसके बाद इस तरह की वारदातों को अंजाम देता है चीला जब्ती हुई या लूट हुई लेकिन ये बड़ा शातिर था और ये खुद ही अपना प्लान करता था और उसके बाद पुद ही वारदात को अंजाम देता था उसके बाद उस ठिका एक और pi पूलिस को चीना जप्ति पहले ही और गुरिशिकों पूलिस की Hang उस्कार गुर्णाष कलई एक उस्पारि ही यहाँ kauffey सालों से फराद से हरा告诉 पुलिस लगातार पोस्टार्च करेगी और देखना हुआ क्या खुलासा एरोपी करता है बहुत बहुत शुक्रे अगुल्शन तमाम जानकारी करें अगुल्शन तमाम जानकारी करें